आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड, प्रश्न है मिरेबिलिस जलापा में पत्ती का रंग उदाहरण होता है। नॉन मेंडेलियन वंशागति, मेंडेलियन वंशागति, रसायन वंशागति या दोनों बी तथा सी। तो देखिए मिराबिलिस जलापा, मिराबिलिस जलापा लिखेंगे, मिराबिलिस जलापा। इसमें दोनों पुष्प और पत्तियों का रंग, अगर बात करेंगे पत्तियों के रंग की, जैसे पत्तियों का रंग हमने उदाहरण के लिए हरा और पीला लेकर उनके मध्य क्रॉस कराया। हरे को हम नाम दे देते हैं कैपिटल जी कैपिटल जी, और इसको हम पीले को नाम दे देते हैं स्मॉल जी स्मॉल जी। तो जब हमारा इनके मध्य संकरण होता है तो संतति जो है वो किस तरीके की प्राप्त होती है, देखिए संतति में हो गया मान लीजिए जी जी और इस तरफ क्या प्राप्त हो गया जी जी। लेकिन ये संतति हरी और पीली ना होके कैसी हो जाती है, अगर नीले रंग की, ये हम उदाहरण के तौर पे समझ रहे हैं, हरी या पीली ना होके नीले रंग की हो जाती है या किसी और रंग की हो जाती है। तो ये एक नया गुण देखने को मिला है जो कि हमारा पैतृक पीढ़ी यहाँ पे भी नहीं है और यहाँ पे भी नहीं है, पैतृक पीढ़ी में नहीं है। तो जब इस तरीके की संभावना बनती है संकरण कराने पर, तो इस तरीके के गुण को बोला जाता है अपूर्ण प्रभाविता। क्या बोला जाता है? अपूर्ण प्रभाविता। और अपूर्ण प्रभाविता के बारे में मेंडल, वैज्ञानिक मेंडल ने नहीं बताया, क्योंकि उन्होंने प्रभाविता, अप्रभाविता और जो इस तरीके की जो वंशागति होती है उसके बारे में बताया, ठीक है। साथ ही उन्होंने तीन नियम दिए जहां पे अपूर्ण प्रभाविता का कहीं पर उल्लेख नहीं था, ठीक है। अपूर्ण प्रभाविता का बाद में उल्लेख किया गया। तो ये क्या हो गई, नॉन मेंडेलियन वंशागति, क्योंकि मेंडेलियन वंशागति के अंतर्गत वो तीन नियम आते हैं जिसके अंतर्गत अपूर्ण प्रभाविता की जानकारी नहीं दी गई है, ठीक है। और इसको रसायन वंशागति भी नहीं कहते, तो दोनों बी तथा सी रॉन्ग हो जाते हैं। तो राइट आंसर कौन सा होगा, ऑप्शन ए। आशा करते हैं आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया होगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।